Hello everyone, welcome to our channel. आज की वीडियो में हम डिज़ाइनर बेल्ट बनाना सीखेंगे। तो इसके लिए मैंने ये फैब्रिक लिया हुआ है जो कि बॉर्डर वाला फैब्रिक है मेरा। हाफ हाफ इंच मैंने मार्जिन दोनों साइड छोड़ा हुआ है बॉर्डर के। और ये मेरी बुकरम है, पेपर पेस्टिंग भी कह सकते हैं आप इसे। और ये मैंने लाइनिंग का फैब्रिक लिया हुआ है। अभी तीनों फैब्रिक के हेल्प से हम बेल्ट तैयार करेंगे। तो ये मैंने लिया हुआ है अस्तर का फैब्रिक और ये मेरा डबल फोल्ड में रखा हुआ है। इसका मेजरमेंट मैं आपको दिखाती हूँ। जो भी आपका वेस्ट राउंड है वो आपको बॉडी से मेजर करना है। वेस्ट राउंड से आपको दो तीन इंच कम लेना है। जैसे कि मेरे केस में वेस्ट राउंड है थर्टी सेवन, तो मैंने यहाँ पर सेवनटीन ही लिया है, यानी कि थर्टी फोर ही लिया है। थोड़ा सा आपको कम लेना है क्योंकि डोरी हमारी आएगी बैक में, उससे फिटिंग अच्छी आएगी। और विड्थ में मैंने टू पॉइंट फाइव लिया है, आप थ्री इंच तक भी ले सकते हैं। आप जितनी लेंगे उससे एक इंच कम आपका बेल्ट तैयार हो जाएगा। जैसे मैंने टू पॉइंट फाइव लिया है तो हमारा सवा इंच का बेल्ट रेडी हो जाएगा। ये मेन फैब्रिक की चौड़ाई के अकॉर्डिंग ही मैंने यहाँ पर लिया हुआ है। देखिए अगर आप तीन इंच लेते हैं यहाँ पर तो दो इंच का आपका बेल्ट रेडी हो जाएगा। तो मैंने इसकी फैब्रिक की विड्थ के अकॉर्डिंग यहाँ पर ले लिया है। ठीक है, मैंने आधा आधा इंच दोनों तरफ मार्जिन छोड़ा हुआ है जो हमारा बॉर्डर है उसी का। थ्री इंच का बेल्ट तैयार चाहिए, थ्री इंच का अगर आप लेंगे तो दो इंच का तैयार हो जाएगा और दो इंच का आप लेंगे तो फिर एक इंच ही तैयार होगा आपका। अब ये पेपर पेस्टिंग जो है इसे हम यहाँ पर लाइनिंग के फैब्रिक पर चिपका लेंगे प्रेस की हेल्प से। तो मैंने इसे चिपका दिया है, देख सकते हैं आप, स्टिक हो जाता है ये पेपर। अब हम इसमें डोरी भी लगानी होगी। तो देखिए डोरी के लिए भी मैंने फैब्रिक लिया हुआ है, डबल फोल्ड में है, इलेवन इंच लेंथ है इसकी और विड्थ में आपको वन पॉइंट फाइव लेना है। और ऐसा एक और फैब्रिक मैंने लिया हुआ है, डेढ़ इंच चौड़ाई है और लंबाई मैंने इलेवन ली है। अब इस तरह से फोल्ड करके फोल्डेड साइड हम थोड़ा थोड़ा सा लेते हुए सिलाई लगा देंगे और डोरी तैयार कर लेंगे। ऐसी मैंने दो डोरियां बनाई है। अब इस तरह से आपको पलटना है। देखिए इस तरह से दो स्टिच ले लेना है और फिर सुई को उल्टा लेकर इस तरह से हम डालेंगे। बहुत ही इजीली डोरी पलट जाएगी। अगर आप सुई को सीधी तरफ रखेंगे तो आपको डोरी पलटने में काफ़ी प्रॉब्लम आएगी। तो इस तरह से ले लेंगे। अब इसे खींच लेंगे और हल्के हल्के हाथों से ऊपर की तरफ से भी खींचते जाएंगे और नीचे की तरफ से भी हम इसे खींचते जाएंगे, कुछ इस तरह से। बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से करना है वरना हमारा धागा टूट जाएगा अंदर से। तो इस तरह से हल्के हल्के हाथों से, और धागा जो है फोर लेयर्स में लीजिएगा तो डोरी अच्छे से पलट जाएगी आपकी। तो इस तरह से हमने दो डोरियां तैयार कर लेना है इलेवन इलेवन इंच की। तो इसके हम चार पीस कर लेंगे कट करके सेंटर से। आप चाहे तो डोरी लंबी भी ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो ये मैंने सेंटर से कट कर ली है। इसी मैंने दो डोरियां और तैयार कर ली है। अब ये मैंने मेरा मेन फैब्रिक ले लिया है और इसकी राइट साइड मैंने रखी हुई है। अब यहाँ पर हमने ये स्टिक कर लिया है बुकरम को हमारे लाइनिंग अस्तर के कपड़े पर। तो देखिए जो हमारा अस्तर का कपड़ा है वो हमें अंदर की तरफ रखना है और जो बुकरम वाला पेपर पेस्टिंग है इसे हमें बाहर की तरफ रखना है। देखिए ये राइट साइड और हमारी अस्तर इसे हमने इस तरह से रखा है और यहाँ पर हम दोनों साइड डोरियां रख देंगे हमारी जो दो हमने कट की थी। और ऐसे ही हम इस साइड भी डोरियां रख देंगे। मेन फैब्रिक की राइट साइड और हमारा अस्तर दोनों अंदर रहना चाहिए, बुकरम बाहर रहना चाहिए, इस बात का मेन ध्यान रखें। अब यहाँ पर आधा आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए हम स्टिच करेंगे। इस तरह से चारों साइड स्टिच करना है, लेकिन ध्यान रहे थोड़ा सा सेंटर में आपको छोड़ देना है पलटने के लिए। चार इंच आपको, तीन चार इंच आपको छोड़ देना है ताकि हम इसे पलट सके, टर्न कर सके। तो इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली जैसा कि आप देख सकते हैं। अब सभी कॉर्नर्स पर आपको कट लगा लेना है, सॉरी चारों कॉर्नर्स पर हम कट लगा लेंगे।
इस तरह से मैंने कट लगा लिए हैं। अब हम इसे पलट देंगे। जहाँ पर हमने खुला रखा है, वहाँ से हम इस तरह से इसे टर्न कर देंगे। देखिए, मैंने थोड़ा सा साइड में रखा था खुला। आप सेंटर में रखिएगा ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। थोड़ी सी देर लग जाएगी मुझे पलटने में। तो देखिए, इस तरह से मुझे थोड़ी देर लगी। आप बिल्कुल सेंटर में रखिएगा इसे पलटने का। मैंने देखिए थोड़ा सा साइड में रख दिया था। आप सेंटर में रखिएगा बिल्कुल। ठीक है तो इस तरह से मैंने टर्न कर दिया है। टर्न करने के बाद एक फिनिशिंग की सिलाई आपको दोनों साइड लगा लेनी है या फिर आप इसे आयरन से भी सेट कर सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। तो इस तरह से जितना हमने सिलाई में लिया ना, इतना ही इसे फोल्ड कर लेना है और एक एक फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे ना तो ये परफेक्ट अच्छे से बैठ जाएगा, क्योंकि मेरा चिनोन का फैब्रिक है। तो यहाँ पर मैं फिनिशिंग की सिलाई लगा दूँगी कॉर्नर कॉर्नर पर और यहाँ से इसी तरह से फोल्ड कर लेंगे। जहाँ पर हमने छोड़ा था ना खुला, वहाँ इस तरह से आपको फोल्ड कर लेना है। अब हम डोरी के लिए टेजल्स बना लेंगे। आप डोरी की लेंथ ज़्यादा भी रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, मुझे कम ही रखना था इसलिए मैंने कम रखी। तो ये टेजल के लिए मैंने फैब्रिक ले लिया है। अब इस फैब्रिक को आपको इस तरह से कटिंग कर लेना है, जैसे मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ। पूरा इसी तरह से आपको कटिंग कर लेना है, देखिए इस तरह से। और चार पीसेस आपको कट कर लेना है। चार पीसेस में हमारे चारों डोरी में लग जाएँगे। तो इस तरह से आपको लेना है। अब हमने ये डोरी को ले लेना है और इस डोरी के इस तरह से रखना है आपको, जिसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, इस तरह से रखना है। और यहाँ पर हम इस तरह से स्टिच कर देंगे। इस तरह से इस डोरी को थोड़ा सा बाहर की तरफ़ निकालते हुए इस तरह से स्टिच कर देना है। अब यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद आप इसे इस तरह से पलटेंगे तो ये राइट साइड आ जाएगी। चारों आपको इसी तरह से टजल्स को लगा लेना है, तीनों टजल्स को, जैसे मैंने ये एक लगाना बताई है। और ये हमारा बेल्ट तैयार है। तो काफ़ी अच्छा इसका लुक लगता है। इसे आप लहंगा, कुर्ती किसी भी ड्रेस के साथ इजीली पहन सकते हैं और काफ़ी स्टाइलिश लगता है। और बेल्ट आप किसी भी प्लेन साड़ी के साथ पहन सकते हैं, आप सिक्वेंस में इसे बनाकर। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.